इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आप ई उपार्जन से धान विक्रय के लिए आईडी बनाए हैं और उसमें मैसेज नहीं आया है तो मैसेज को कैसे पता करें कि मैसेज आया है या नहीं आया है। जैसे कि आप अपना आवेदन पहले देख ले, किसान सूची से ऑनलाइन सेवा में जाकर किसान सूची जाके आवेदन देखिए। जैसा कि आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक है वह सब डाल लीजिए। जैसा कि आपको बता दें कि ऑनलाइन आवेदन ऑनलाइन में मैसेज तीन दिन पहले शो करता है, मतलब अड़तालीस घंटा पहले ही शो करने लगता है। उसके बाद आपका ऑफलाइन मोबाइल में मैसेज आ जाता है। जैसे कि यहाँ आए अपना आईडी खोज लें। यदि आप अच्छा तरीके से रजिस्ट्रेशन किए हैं तो ऑटोमेटिक आपका आईडी यहाँ शो करने लगेगा, या ऑफलाइन है या ऑनलाइन। जैसे कि आप अपना यहाँ से आईडी नंबर को कॉपी कर लें, जैसे आप अपना नंबर को सिर्फ कॉपी कर लें, जैसे जो भी हो, जिसे आप या नंबर का लास्ट वाला जैसे एक हज़ार बहत्तर है तो एक हज़ार बहत्तर तो उसे कॉपी कर ले और आईडी नंबर को आप क्लिक कर दे तो आप ऑटोमेटिकली देखते हैं कि 22 दिसंबर 2020 को मैसेज आया था, यानी वहाँ से भी आप मैसेज को देख सकते हैं। आप भुगतान सेवा से आप यहाँ भुगतान भी देख सकते हैं। आपको पता ही होगा कि यदि आपका आईडी में 50 क्विंटल से ज़्यादा की धान लेने की क्षमता वाला आईडी है तो आपका मैसेज मार्च तक में आ जाएगा, मतलब मार्च महीना ख़त्म होते होते आ सकता है। यदि नहीं आ रहा है मैसेज तो आप एमएसपी केंद्र यानी कि कहने अनुसार अपना नज़दीकी लैंप्स में जहां धान की स्टॉक होता है वहां जाके आप वहां से मैसेज करा सकते हैं, जिससे कि वहां से आपका मैसेज वह कर देगा तो वही से आएगा। जैसे आप ऑनलाइन कोई भी करते हैं तो ऑनलाइन में सिर्फ आईडी बन सकता है, आईडी बन सकता है या आपका रजिस्ट्रेशन हो सकता है। जो भी मैसेज करने का जो पावर है वह लैंप्स में ही होता है, यानी कि आपको लैंप्स जाकर वहाँ से आपको मैसेज कराना होगा। या एक प्रकार का यहाँ सिर्फ रजिस्ट्रेशन होगा और कुछ भी नहीं हो सकता है। यदि लैंप्स नहीं जाना चाहते हैं तो आपको डीएसओ कार्यालय जाना होगा। जैसे डीएसओ कार्यालय रांची में है जी टेन, जिसका रूम नंबर जी टेन है, वहाँ जाके आप मैसेज करवा सकते हैं। लेकिन।